नमस्कार, श्रीमती वीणा, सह आचार्य रसायन विज्ञान, श्रीमती नर्मदा देवी राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय, नोहर, जिला हनुमानगढ़। बीएससी फर्स्ट ईयर में आज का हमारा टॉपिक है orientation, reactivity and selectivity in halogenation of alkenes. हैलोजनीकरण की, एल्केन के हैलोजनीकरण की अभिक्रिया में एल्केन की अभिक्रियाशीलता एवं वर्णात्मकता, ये आज की इस ई क्लास का हमारा टॉपिक है। तो इसमें हम पढ़ेंगे कि अभिक्रियाशीलता क्या होती है और सिलेक्टिविटी यानी वर्णात्मकता क्या होती है। अब कोई भी पदार्थ किसी अभिक्रिया के दौरान कितनी तीव्रता से रिएक्शन करता है, यह उसकी रिएक्टिविटी यानी अभिक्रियाशीलता कहलाती है। और उस अभिक्रिया में कौन सा उत्पाद बने, इसे उसकी सिलेक्टिविटी कहते हैं यानी वर्णात्मकता कहते हैं। अब किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के दो मुख्य भाग होते हैं, एक तो उस अभिक्रिया में भाग लेने वाले क्रियाकारक तथा उसमें बनने वाले मुख्य उत्पाद, दो उसके मुख्य भाग होते हैं। तो किसी भी अभिक्रिया में क्रियाकारक एवं उत्पादों की ऊर्जा और विभिन्न पद जिनके माध्यम से वो अभिक्रिया संपन्न होती है, उनकी संक्रमण अवस्था की ऊर्जा तथा प्रोडक्ट्स के स्थायित्व से उसकी रिएक्टिविटी एवं सिलेक्टिविटी का निर्धारण होता है। मैं पुनः रिपीट करती हूँ इस लाइन को कि किसी अभिक्रिया में क्रियाकारक यानी रिएक्टेंट एवं प्रोडक्ट्स की ऊर्जा तथा विभिन्न पदों की संक्रमण अवस्था की ऊर्जा तथा प्रोडक्ट्स के स्थायित्व से उसकी रिएक्टिविटी एवं सिलेक्टिविटी का निर्धारण होता है।
किसी अभिक्रिया में दो अथवा अधिक उत्पाद बनने की संभावना हो तो कौन सा उत्पाद प्रमुख रूप से उस अभिक्रिया के दौरान बनेगा, यह उस अभिक्रिया की सिलेक्टिविटी कहलाता है। अब एल्केन के हैलोजनीकरण की प्रक्रिया में मध्यवर्ती एल्काइल फ्री रेडिकल का निर्माण होता है। जैसे कि आप लोगों ने पढ़ा है कि एल्केन्स का हैलोजी हैलोजनीकरण की क्रियाशीलता को समझने से पहले ये समझना आवश्यक है कि ये अभिक्रिया मुक्त मूलक क्रियाविधि के द्वारा संपन्न होती है और इस अभिक्रिया के दौरान जो इंटरमीडिएट्स एल्काइल फ्री रेडिकल्स बनते हैं। अब ये एल्काइल फ्री रेडिकल्स तीन प्रकार के होते हैं, primary, secondary and tertiary. Primary alkyl free radical वे जिनमें जो फ्री रेडिकल जो कार्बन होता है, यानी जिस पर वह अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहता है, वह कार्बन परमाणु एक कार्बन से जुड़ा होता है, जबकि सेकेंडरी फ्री रेडिकल में वह दो कार्बन परमाणुओं से जुड़ा होगा और टर्शरी फ्री रेडिकल में वह कार्बन तीन अन्य कार्बन परमाणुओं से जुड़ा हुआ होगा। तो इस प्रकार से तीन प्रकार के एल्काइल रेडिकल्स होंगे, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी। इनको हम कुछ उदाहरण जो आपके सामने ये शीट पर लिखे हुए हैं, इनके आधार पर हम समझ सकते हैं कि किसी भी जो सिंपल एल्केन्स होती हैं उनसे इन एल्काइल फ्री रेडिकल को बनाने में कितनी ऊर्जा खर्च होती है। पहला एग्जाम्पल है मेथेन, जिससे मिथाइल फ्री रेडिकल बनता है। डेल्टा एच की वैल्यू है 104 किलो कैलोरी। सेकंड है इथेन, जिससे इथाइल फ्री रेडिकल बनता है और उसमें डेल्टा एच की वैल्यू है 98 किलो कैलोरी। थर्ड है प्रोपेन, जिसमें और अच्छा इन दोनों पहले की जो एग्जांपल हैं मिथाइल फ्री रेडिकल के अलावा जो इथाइल फ्री रेडिकल है वो प्राइमरी रेडिकल है। इस एग्जाम्पल में आप प्रोपेन में देखते हैं कि डेल्टा एच की वैल्यू रहती है 95 किलो कैलोरी और यह एक सेकेंडरी फ्री रेडिकल यहाँ पर इसमें का निर्माण हो रहा है। नेक्स्ट हम देखते हैं जिसके अंदर एक टर्शरी फ्री रेडिकल का उसमें निर्माण हो रहा है और इसमें डेल्टा एच की वैल्यू रहती है 92 किलो कैलोरी। ये जितनी भी अभिक्रियाएं हैं इनमें जो आर एच यानी एल्काइल और हाइड्रोजन के बीच का बंध टूटकर और दो free radical, alkyl free radical और हाइड्रोजन मुक्त मूलक बना रहे हैं, तो डेल्टा एच का मान उस ऊर्जा का मान है जो इस आ, कार्बन और हाइड्रोजन के बीच के बंध को तोड़ने के लिए आवश्यक है। और इन सभी रिएक्शन में हमने एक बात देखी कि जब मिथाइल फ्री रेडिकल से टर्शरी फ्री रेडिकल की ओर जाते हैं तो डेल्टा एच का मान क्रमशः घटता जाता है। यहाँ आप देखें कि मिथाइल फ्री रेडिकल में ये वैल्यू है 104 डेल्टा एच की वैल्यू, इथाइल में है 98 और यहाँ इसमें सेकेंडरी फ्री रेडिकल में ये वैल्यू है 95, जबकि टर्शरी फ्री रेडिकल वैल्यू में है ये वैल्यू 92। तो जब हम मिथाइल से टर्शरी फ्री रेडिकल की ओर बढ़ते हैं तो इस आ, में डेल्टा एच के मान में कमी आती है। तो यदि किसी मूलक के बनने में कम ऊर्जा की आवश्यकता है तो इससे ये निष्कर्ष निकलता है कि मूल एल्केन व उस मुक्त मूलक की ऊर्जा में अंतर कम है, अर्थात बनने वाला फ्री रेडिकल कम ऊर्जा स्तर पर है। तो कोई स्पीशीज जितनी कम ऊर्जा की होती है उतनी ही आसानी से वह बनती है, अर्थात उतनी ही उसके निर्माण की वर्णात्मकता होती है और उतनी ही अधिक वह स्थायी भी होगी। मैं पुनः रिपीट करती हूँ इस लाइन को, इस सेंटेंस को कि कोई स्पीशीज़ जितनी कम ऊर्जा स्तर की होती है उतनी ही आसानी से उसका निर्माण होता है, अर्थात उतनी ही उसके निर्माण की वर्णात्मकता होती है, यानी उसकी सिलेक्टिविटी होती है, उसके बनने की वर्णात्मकता, और उतना ही उसका स्थायित्व अधिक होता है। तो जो मुक्त मूलकों के बनने की जो सरलता और जो स्थायित्व का बढ़ता हुआ क्रम क्या होगा, मिथाइल का सबसे कम, प्राइमरी का उससे अधिक, सेकेंडरी का उससे अधिक और टर्शरी जो फ्री रेडिकल है उसका सबसे अधिक जो वर्णात्मकता है वह अधिक होगी, क्योंकि वो सबसे अधिक स्थायी होता है। अब जिस प्रकार से प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी एल्काइल फ्री रेडिकल का नामकरण किया जाता है, उसी प्रकार से हाइड्रोजन परमाणुओं का नामकरण उन कार्बन परमाणुओं पर आधारित होता है जिन पर वे जुड़े होते हैं। अतः इन हाइड्रोजन परमाणुओं को जो प्राइमरी कार्बन से जुड़े होंगे उन्हें कहेंगे प्राइमरी हाइड्रोजन्स, जो सेकेंडरी कार्बन से जुड़े होंगे उन्हें हम कहेंगे सेकेंडरी हाइड्रोजन्स, तथा जो टर्शरी कार्बन से जुड़े होंगे उन्हें टर्शरी हाइड्रोजन कहा जाता है। यानी हाइड्रोजन परमाणुओं का नामकरण भी कार्बन परमाणुओं के आधार पर किया जाता है, यानी उन पर ही इनका नामकरण आधारित होता है।
अब इस रिएक्टिविटी एंड सेलेक्टिविटी को समझने के लिए हम आ, कुछ एग्जाम्पल लेते हैं। पहला एग्जाम्पल है क्लोरीनेशन ऑफ प्रोपेन। अब प्रोपेन के एक अणु में जो हाइड्रोजन परमाणुओं की कुल संख्या है वो है आठ, और उनमें हम देखें तो छः हाइड्रोजन परमाणु प्राइमरी हाइड्रोजन परमाणु है क्योंकि वो प्राइमरी कार्बन से जुड़े होते हैं, और जबकि दो हाइड्रोजन परमाणु हैं वो सेकेंडरी हाइड्रोजन परमाणु है। तो क्लोरीन के साथ जब इसकी अभिक्रिया होती है तो उससे हमें एक मिश्रण प्राप्त होता है वन क्लोरोप्रोपेन एंड टू क्लोरोप्रोपेन का। वन क्लोरोप्रोपेन का जो प्रतिशत है वो है फोर्टी फोर परसेंट और टू क्लोरोप्रोपेन का है वो है फिफ्टी सिक्स परसेंट। अब इसकी क्रियाविधि को अगर हम देखें तो इसको हम आ, समझ सकते हैं कि जो पहली क्रियाविधि है उसमें आप देखें प्राइमरी फ्री रेडिकल बनता है और फिर वह क्लोरीन के साथ क्रिया करके वन क्लोरोप्रोपेन बनाता है। सेकंड जो क्रियाविधि है उसमें आप देख रहे हैं कि सेकेंडरी फ्री रेडिकल बनता है और उससे फाइनल प्रोडक्ट टू क्लोरोप्रोपेन बनता है। और इस रिएक्शन में आपने देखा कि वन क्लोरोप्रोपेन 44 परसेंट है और टू क्लोरोप्रोपेन की जो यील्ड है वो 56 परसेंट है। अब यहाँ पर जो समझने वाली बात यह है कि छः हाइड्रोजन परमाणु प्राइमरी होते हुए भी जो वन क्लोरोप्रोपेन का परसेंटेज है वो टू क्लोरोप्रोपेन जिसमें कि दो सेकेंडरी हाइड्रोजन एटम होते हैं उसकी तुलना में आ, कम है। यानी कि प्रोपेन में जो प्राइमरी और सेकेंडरी हाइड्रोजन परमाणुओं का अनुपात है वो है छः अनुपात दो यानी तीन अनुपात एक। तो अगर इस आधार पर हम देखें तो जो बनने वाले उत्पाद हैं यानी one chloropropane and two chloropropane है उनका रेशो भी यही होना चाहिए, जबकि वास्तव में अगर हम देखें तो यह रेशो लगभग बराबर सा है।
इसका कारण यह है कि जो सेकेंडरी फ्री रेडिकल बनता है वो प्राइमरी फ्री रेडिकल की तुलना में अधिक स्थायी होता है। यानी हम कह सकते हैं कि जो सेकेंडरी फ्री रेडिकल बन रहे हैं उनकी आ, बनने की जो संख्या है वो प्राइमरी फ्री रेडिकल से अधिक है। और स्थायी अगर सेकेंडरी फ्री रेडिकल जो अधिक स्थायी है उसकी सक्रियण ऊर्जा यानी एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन का मान भी कम होता है। फलस्वरूप टू क्लोरोप्रोपेन आसानी से निर्मित होता है वन क्लोरोप्रोपेन की तुलना में। तो ये किसी भी एल्केन की कौन सा उत्पाद बनेगा ये उसकी रिएक्टिविटी एंड सिलेक्टिविटी कहलाती है। सेकंड एग्जाम्पल है chlorination of isobutane. Chlorination of isobutane. अब आइसोब्यूटेन के क्लोरीनीकरण में दो कंपाउंड बन रहे हैं, आइसोब्यूटाइल क्लोराइड जिसका सिक्सटी फोर परसेंट उसका अनुपात है, जबकि दूसरा बनता है टर्शरी ब्यूटाइल क्लोराइड जो कि थर्टी सिक्स परसेंट बन रहा है। आइसोब्यूटेन के एक अणु में आप देखें तो नौ हाइड्रोजन परमाणु प्राइमरी हैं यानी प्राथमिक हैं, जबकि केवल एक हाइड्रोजन तृतीयक हाइड्रोजन परमाणु है। तो अगर प्राथमिक और तृतीयक हाइड्रोजन परमाणु का रेशियो देखें तो वो है नौ अनुपात एक। इसी अनुपात में ही आइसोब्यूटिल क्लोराइड एवं टर्शरी ब्यूटाइल क्लोराइड की यील्ड यानी लब्धि भी होनी चाहिए, लेकिन वास्तव में यह जब लब्धि प्राप्त होती है तो ये दो अनुपात एक में प्राप्त होती है, यानी नौ अनुपात चार दशमलव पाँच के अनुपात में यह उत्पाद बन रहे हैं।
अर्थात टर्शरी हाइड्रोजन परमाणु के निकलने की, अर्थात टर्शरी फ्री रेडिकल बनने की संभावना निर्धारित संख्या से लगभग चार पॉइंट पाँच गुना अधिक है। उसका कारण भी यही है कि जो टर्शरी फ्री रेडिकल है वो प्राइमरी फ्री रेडिकल की तुलना में बहुत अधिक स्थायी है। उसकी सक्रियण ऊर्जा का मान प्राइमरी फ्री रेडिकल की सक्रियण ऊर्जा के मान से बहुत कम होता है और टर्शरी फ्री रेडिकल बहुत ही आसानी से बन जाता है। इसलिए जो यील्ड इसका प्राप्त होता है वो थर्टी सिक्स यानी टर्शरी ब्यूटाइल क्लोराइड की लब्धि थर्टी सिक्स परसेंट प्राप्त होती है। तो एल्केन्स में जो हाइड्रोजन परमाणुओं की अभिक्रियाशीलता का क्रम होता है कि टर्शरी हाइड्रोजन परमाणु सबसे अधिक अभिक्रियाशील होते हैं, उससे कम होते हैं सेकेंडरी, और सबसे कम अभिक्रियाशीलता होती है वो होती है प्राइमरी हाइड्रोजन परमाणुओं की। तो स्टूडेंट्स, आज की इस क्लास में हमने दो एग्जाम्पल के माध्यम से chlorination of propane and chlorination of isobutane के उदाहरणों के साथ हमने एल्केन के हैलोजनीकरण की रिएक्टिविटी एंड सिलेक्टिविटी यानी अभिक्रियाशीलता और वर्णात्मकता के बारे में चर्चा की, उसके बारे में अध्ययन किया। So thank you so much.